दोस्तों, अगर आपने ली है न्यू Gear Cycle और आप जानना चाहते हैं कि इन गियर्स को कैसे शिफ्ट करना है और इसको कैसे यूज़ करना है, तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी यूज़फुल होने वाली है। आज हम इस वीडियो में बड़ी ही आसान लैंग्वेज में डिस्कस करेंगे गियर्स के बेसिक्स के बारे में, इन गियर्स को कैसे यूज़ करना है, इन गियर्स को कब यूज़ करना है, और वीडियो के लास्ट में मैं आपसे कुछ यूज़फुल टिप्स शेयर करूंगा जिससे आपके गियर्स मेंटेन रहें और आपकी gear shifting एफिशिएंट रहे। सो फ्रेंड्स, चलिए स्टार्ट करते हैं हमारी वीडियो। गाइस, सबसे पहले देखते हैं गियर्स के कंपोनेंट्स के बारे में कि इसमें कौन-कौन से कंपोनेंट्स हैं और इनका क्या-क्या यूज़ है।
दोस्तों, सबसे पहले बात करते हैं चैनेज की। इसे फ्रंट गियर्स भी बोलते हैं। यहाँ आपको नॉर्मली एक से लेकर तीन रिंग्स मिलती हैं। इस साइकिल में फ्रंट में तीन गियर्स हैं। इसके साथ जो ये कंपोनेंट लगा हुआ है उसे कहते हैं फ्रंट डीरेलर्स। ये डीरेलर्स फ्रंट के गियर्स को चेंज करने में हेल्प करते हैं। दोस्तों, अब बात करते हैं हमारे अगले कंपोनेंट की, जो कि है फ्री व्हील या कैसेट। नॉर्मली इसे हम रियर गियर्स के नाम से जानते हैं। रियर में आपको छः से लेकर ग्यारह तक गियर्स मिलते हैं। मैक्सिमम cycles में यहाँ पे आपको सेवन गियर्स मिलते हैं। इस साइकिल में रियर में नाइन गियर्स हैं। गियर्स का बेसिक मैकेनिज्म सेम होता है, इसलिए अगर आपकी साइकिल में छः, सात या आठ गियर्स हैं तो भी कोई परेशानी की बात नहीं है, क्योंकि गियर्स के चेंजिंग मैकेनिज्म सेम है। रियर कैसेट के साथ जो ये कंपोनेंट लगा हुआ है उसे रियर डीरेलर कहते हैं। ये कंपोनेंट पीछे के गियर्स को शिफ्ट करने में मदद करता है। ड्राइव ट्रेन में हमारा नेक्स्ट कंपोनेंट है चैन। ये कंपोनेंट आपकी पेडल की पावर्स को रियर व्हील में ट्रांसमिशन का काम करता है। ड्राइव ट्रेन में हमारा लास्ट कंपोनेंट है ये शिफ्टर्स। राइट हैंड पे जो शिफ्टर्स हैं उनकी हेल्प से आप रियर गियर्स शिफ्ट कर सकते हैं। आपकी साइकिल में जितने भी गियर्स हैं वो नंबर्स यहाँ पे दिखेंगे। इस साइकिल में नाइन गियर्स हैं तो यहाँ पे ये इंडिकेशन नाइन टू वन है। लेफ्ट हैंड के शिफ्टर्स से आप फ्रंट के गियर्स शिफ्ट कर सकते हैं। यहाँ पे आपको फ्रंट में आपकी साइकिल में जितने गियर्स हैं वो इंडिकेशन दिखेगा, जैसे यहाँ तीन से लेके एक तक दिख रहा है।
दोस्तों, अब बात करते हैं इन गियर्स को कैसे यूज़ करना है।
फ्रेंड्स, जैसा कि मैं पहले बता चुका हूँ, लेफ्ट हैंड के शिफ्टर्स से आप आगे के गियर शिफ्ट करते हैं और राइट हैंड के शिफ्टर्स से आप पीछे के गियर शिफ्ट करते हैं। अगर आप शिफ्टर्स में ये ऊपर वाले कंपोनेंट को फिंगर से पुल करते हैं तो आपके गियर्स बड़े रिंग से छोटे रिंग्स में आते हैं, और अगर ये नीचे वाले कंपोनेंट को थंब से पुश करते हैं तो गियर्स छोटे रिंग से बड़े रिंग की तरफ जाते हैं। फ्रंट में सबसे बड़ा रिंग हाईएस्ट गियर होता है। सबसे बड़ा रिंग तीन नंबर है और सबसे छोटा रिंग एक नंबर है। रियर में ये जस्ट अपोजिट होता है।
यहाँ पे सबसे छोटा रिंग हाईएस्ट गियर होता है। लाइक अगर आपकी साइकिल में सेवन गियर्स हैं तो सबसे छोटा वाला रिंग सेवन्थ गियर होगा। आपकी साइकिल में एट गियर्स हैं तो सबसे छोटा वाला रिंग एट गियर्स होगा। साइकिल में ये नाइन्थ गियर है और सबसे बड़ा वाला रिंग सबसे स्मॉल गियर होता है। सो फ्रेंड्स, अगर आप यूज़ कर रहे हैं आगे का तीन नंबर गियर और पीछे का सबसे छोटा वाला रिंग जो कि सात नंबर गियर, तो इससे आपको हाईएस्ट स्पीड मिलती है, बट एफर्ट्स भी मैक्सिमम इसी गियर कॉम्बिनेशन में लगते हैं।
फ्रेंड्स, सबसे इंपॉर्टेंट बात आती है कि इन गियर्स को कब यूज़ करना है। तो चलिए फ्रेंड्स, अब देखते हैं कि इन गियर्स को कब यूज़ करना है।
अगर आपको साइकिलिंग के दौरान अपनी स्पीड बढ़ानी है तो आपको गियर्स अप करने पड़ेंगे। गियर्स अप करने के लिए फ्रंट में आपको एक से तीन की तरफ जाना होगा और रियर में आपको एक से नौ की तरफ जाना होगा। जैसा कि वीडियो में हमने पहले भी डिस्कस किया है कि हाईएस्ट गियर कॉम्बिनेशन मीन्स आगे थर्ड गियर और पीछे नाइन्थ गियर। इस गियर कॉम्बिनेशन में आपको पर पैडल सबसे ज़्यादा टायर के रिवॉल्यूशन मिलेंगे, लेकिन इस गियर कॉम्बिनेशन में एफर्ट्स भी सबसे ज़्यादा लगते हैं। ये गियर कॉम्बिनेशन नॉर्मली आप डाउन हिल्स में, ढलान पर और प्लेन रोड पे हाई स्पीड पाने के लिए कर सकते हैं। अगर आपको फ्लाईओवर चढ़ना है या अप हिल में जाना है तो आपको अपने गियर्स डाउन करने पड़ेंगे। गियर्स डाउन करने के लिए आगे आपको थर्ड से सेकंड या फर्स्ट गियर और पीछे थर्ड, सेकंड या फर्स्ट गियर पे जाना होगा। इस गियर कॉम्बिनेशन में आपकी पैडलिंग काफ़ी आसान हो जाती है और आप एनर्जी वेस्ट किए बिना चढ़ाई आसानी से चढ़ सकते हैं। गाइस, नॉर्मल राइड्स में आप कंफर्टेबल पैडलिंग के लिए फ्रंट में सेकंड या थर्ड गियर और रियर में फिफ्थ या सिक्स्थ गियर यूज़ करना चाहिए। इस गियर कॉम्बिनेशन में आपको ऑप्टिमम एफर्ट्स में अच्छी स्पीड मिलती है और लॉन्ग राइड के लिए आप अपनी एनर्जी प्रिजर्व करके रख सकते हैं।
फ्रेंड्स, अब बारी आती है हमारे फाइनल सेक्शन की, जिसमें मैं शेयर करना चाहूँगा आपसे कुछ आसान टिप्स जिससे आपके गियर्स मेंटेन रहेंगे और आपकी शिफ्टिंग एफिशिएंट रहेगी। सो चलिए दोस्तों, हमारी टिप्स को डिस्कस करते हैं। हमारी पहली टिप है,
फ्रेंड्स, खड़ी साइकिल में आप शिफ्टर्स में गियर्स चेंज ना करें। खड़ी साइकिल में गियर्स चेंज करने से आपके डिरेलर की पोजीशन और चैन में गियर्स की पोजीशन डिफरेंट रहती है। इससे आपके डिरेलर्स और चैन खराब हो सकती है।
फ्रेंड्स, अब हमारी नेक्स्ट टिप की बात करते हैं।
गाइस, अगर आप गियर shifting की प्रैक्टिस करना चाहते हैं तो आप फ्लैट और खाली रोड्स पे प्रैक्टिस करें। इससे आपको सराउंडिंग ट्रैफिक का ध्यान रखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी और आप अपने ऑप्टिमम कॉम्बिनेशन की प्रैक्टिस आसानी से कर सकते हैं।
फ्रेंड्स, चलिए देखते हैं हमारी नेक्स्ट टिप के बारे में।
दोस्तों, गियर चेंजिंग में एक और बात बड़ी ध्यान रखने वाली है कि अगर आप गियर चेंज करना चाहते हैं तो केवल फॉरवर्ड पैडलिंग में ही Gears चेंज करें, बैकवर्ड पैडलिंग में कभी भी गियर चेंज ना करें, इससे आपकी चैन उतर सकती है।
फ्रेंड्स, ये टिप आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हो सकती है, चलिए इसके बारे में डिस्कस करते हैं।
फ्रेंड्स, ऑलवेज रिमेंबर, राइड की स्टार्ट में हमेशा लो गियर कॉम्बिनेशन से स्टार्ट करें, जैसे कि आगे सेकेंड गियर और पीछे फोर्थ या फिफ्थ गियर। देन धीरे धीरे अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से आप ग्रेजुअली स्पीड बढ़ा सकते हैं और अपने Gears अप कर सकते हैं।
दोस्तों, चलिए बात करते हैं हमारी अगली टिप के बारे में।
ये टिप आपके गियर के लॉन्ग लाइफ के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। दोस्तों, Gears कभी भी क्रॉस पोजीशन में ना रखें, मीन्स आगे तीन और पीछे एक या दो, या रियर में सेवन्थ और फ्रंट में फर्स्ट गियर पे। इससे आपकी चैन की पोजीशन क्रिस क्रॉस हो जाती है। क्रिस क्रॉस पोजीशन में Gears में आपको नॉकिंग साउंड आएगा और आपके चैन और Gears की वियर एंड टीयर बढ़ जाएगी। फ्रेंड्स, आपको अपने ड्राइव ट्रेन के कंपोनेंट्स की क्लीनिंग एवरी 10 टू 15 डेज़ में करनी चाहिए। क्लीनिंग के बाद एडिक्वेट ऑयलिंग करनी चाहिए और एक्सेस ऑयल को रिमूव कर देना चाहिए। इससे आपके गियर shifting काफ़ी स्मूथ रहेगी और आपके Gears की लाइफ काफ़ी बढ़ जाएगी।
फ्रेंड्स, होप आपको इस वीडियो से Gears के basics के बारे में समझने में और Gears को कब यूज़ करना है और Gears को कैसे एफिशिएंटली यूज़ करना है ये जानने में मदद मिली होगी। ऐसी ही लेटेस्ट साइकिलिंग रिलेटेड वीडियोस के लिए प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक ज़रूर करें, इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें और किसी भी क्वेरी एंड फीडबैक के लिए कमेंट सेक्शन में कमेंट करें। तो guys, stay safe, keep paddling. Thanks for your time guys, thank you.